स्वागत है आप सभी का DNN News में और मैं हूँ आपके साथ ऋतु भंडारी। और बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। आपको बता दें कि चुनाव प्रचार छठवें चरण के लिए थम चुका है। 12 मई को सात राज्यों की उनसठ सीटों पर मतदान होना था, जिसका शोरगुल चुनाव प्रचार अब थम चुका है। तो वहीं आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के तीसरे चरण की आठ सीटों पर मतदान होना है। भोपाल, गुना, मुरैना, ग्वालियर, भिंड, विदिशा, सागर, राजगढ़ सीट पर 12 मई को मतदान होना है, जिसका चुनाव प्रचार अब थम चुका है। तो वहीं दिल्ली की सात सीटों पर भी 12 मई को मतदान होना है। बात अगर बिहार की की जाए तो बिहार से आठ सीटों पर मतदान होगा और हरियाणा की 10 सीट, झारखंड की चार सीट, यूपी की 14 सीट, पश्चिम बंगाल की आठ सीटों पर छठवें चरण का चुनाव प्रचार अब थम चुका है। 12 मई को सात राज्यों की उनसठ सीटों पर वोटिंग होनी है। मध्य प्रदेश के लिए ये तीसरा चरण है जहाँ आठ सीटों पर मतदान होगा। आपको बता दें कि वो आठ सीटें हैं भोपाल, गुना, मुरैना, ग्वालियर, भिंड, सागर, विदिशा, राजगढ़ सीट है। तो वहीं दिल्ली की सात सीटों पर 12 मई को वोटिंग होगी। इसके साथ ही बिहार की आठ सीटें, हरियाणा की 10 सीट, झारखंड की चार सीट, यूपी की 14 सीट, पश्चिम बंगाल की आठ सीटों पर 12 मई को मतदान होना है। और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ संदीप सेन NEWS ROOM से लाइव जुड़ गए हैं। संदीप, मध्य प्रदेश की अगर बात की जाए, चुनाव प्रचार जो थम चुका है, आज सात राज्यों की उनसठ सीटों पर मतदान होगा 12 मई को, क्या कुछ कहेंगे?
जी बिल्कुल, देखिए देश में अगर बात की जाए तो पाँच चरण जो हैं वो मतदान के पूरे हो चुके हैं और अब छठवें चरण में आज जो है चुनाव प्रचार थम चुका है। शाम छः बजे तक प्रचार जो था वो हो चुका है और इसके बाद अगर बात की जाए तो 435 जो ऐसी सीटें हैं जिन पर चुनाव प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। लेकिन अब छठे चरण में उनसठ सीटों पर मतदान होना है, जिसमें कि मध्य प्रदेश की आठ सीटें शामिल हैं, जिनमें कि सबसे ज़्यादा हाई प्रोफाइल और हॉट सीट बन चुकी भोपाल भी इसी में शामिल है। प्रज्ञा सिंह ठाकुर और दिग्विजय सिंह के बीच यहाँ मुकाबला है। वहीं अगर बात की जाए तो गुना में ज्योतिरादित्य के सामने केपी यादव जो है वो प्रत्याशी है। दोनों ने ही धुआंधार प्रचार किया है और साथ ही साथ जो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं राहुल गांधी के साथ ही बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने भी मध्य प्रदेश में रोड शो के साथ में सभाएँ भी की हैं। दोनों ही पार्टियों ने अपने अपने स्टार प्रचारकों के बूते मतदाताओं तक पहुँचने की पूरी कोशिश की है और अपने अपने जो एजेंडे हैं वो भी बताए हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जो है चुनाव पूरी तरह से एक विकास आधारित जो एजेंडा होता रहा है बीते कई चुनावों से, लेकिन सड़क, बिजली, पानी की बात होती आई है, लेकिन इस बार जो है एजेंडे पूरी तरह से बदल चुके हैं और वो दिखाई भी दिया जब चाहे बात अमित शाह के रोड शो की है हो या उनके चुनाव प्रचार की, साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हर सभा से जो चुनाव प्रचार किया गया वो राष्ट्रवाद से जुड़ा रहा या कहीं ना कहीं आतंकवाद से जुड़ा रहा। बात की जाए कांग्रेस, तो कांग्रेस जो एक राहुल गांधी ने चुनावों से पहले छत्तीसगढ़ में घोषणा की थी कि न्याय योजना वो लेकर आएँगे, गरीबों के खाते में सालाना बहत्तर हजार रुपए वो पहुंचाएँगे, तो इसी के इर्द गिर्द चुनाव रहा। लेकिन बात की जाए तो हिंदुत्व जो है सबसे ज़्यादा इसमें चुनाव में सामने आया और बीजेपी जो है पूरी तरह से मुखर होकर दिग्विजय सिंह पर आरोप लगा रही है कि हिंदू आतंकवाद की अगर किसी ने परिभाषा गढ़ी है, सैफरन टेररिज्म अगर किसी ने कहा है तो वो दिग्विजय सिंह हैं और उनको घेरने के लिए पूरी पूरी ताकत जो है संघ के साथ बीजेपी ने लगा रखी है और सघन जनसंपर्क जो है वो किया गया है। लेकिन अब चुनाव प्रचार थम चुका है और चुनाव प्रचार के बाद अब जो है घर घर जाकर मतदाताओं से जो प्रत्याशी हैं वो वोट मांगेंगे। जो बूथ लेवल तक की बात है वो उसमें कहीं ना कहीं बीजेपी जो है वो मेरा बूथ सबसे मजबूत जो उनका नारा है उसके आधार पर काम करेगी। और इसके अलावा जो बीजेपी के राष्ट्रीय नेतृत्व है या फिर प्रदेश के नेतृत्व है, बात की जाए प्रभात झा की, विनय सहस्त्रबुद्धे की या इसी तरह के अन्य नेताओं की, वो छह बजे के बाद लगातार मतदाताओं से मिलेंगे और उसके आधार पर जो है चुनाव प्रचार करेंगे। घर घर जाकर वोटरों को पर्चियां देंगे। मतदान केंद्र इस बार अगर बात की जाए तो मतदान केंद्र भी बनाए गए हैं, लेकिन विधानसभा चुनाव की तर्ज पर जो है पिंक बूथ इस बार कम होंगे, क्योंकि बीते विधानसभा चुनाव में पिंक बूथ जो है उनमें महिलाओं की रुचि कम दिखाई दी थी। तो कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो चुनाव आयोग की तैयारियां भी पूरी हो चुकी हैं। जी रितु।
संदीप, कहीं ना कहीं एक चुनाव का जो ये मुकाबला है काफी कड़ा भी देखा जा रहा है, दिलचस्प भी देखा जा रहा है। अगर मध्य प्रदेश में जो आठ सीटें हैं, इन आठ सीटों में से सात सीटों पर तो बीजेपी का कब्जा है और एक सीट है गुना, एकमात्र एक गुना ऐसी सीट है जहाँ कांग्रेस का, जो कि कांग्रेस का गढ़ है। तो क्या लगता है कि बाकी की सात सीटों पर कांग्रेस अपना जीत का इक्का टिका पाएगी?
जी, अगर बात की जाए पूरे मध्य प्रदेश की उनतीस लोकसभा क्षेत्रों की, तो कुल मिलाकर नब्बे फीसदी जो मध्य प्रदेश का हिस्सा है उस पर बीजेपी का लोकसभा चुनाव क्षेत्रों में कब्जा है।
जी।
वहीं कांग्रेस की अगर बात की जाए तो नौ फीसदी क्षेत्र तक ही सिमट कर रह गई है कांग्रेस। बीते चुनाव में रतलाम, छिंदवाड़ा और गुना ये तीन लोकसभा संसदीय क्षेत्र कांग्रेस के पास थे, लेकिन छब्बीस लोकसभा क्षेत्र जो थे वो बीजेपी के पास थे। लेकिन इस बार जो है कांग्रेस की कांग्रेस की वापसी हुई है, प्रदेश की सत्ता पर सवार हुई है इस बार कांग्रेस, तो कहीं ना कहीं सीटों में इजाफे की बात सामने आ रही है। और इस बार जो मुकाबला है वो कड़ा ही नहीं ऋतु, रोचक भी है, क्योंकि कांग्रेस के जितने भी सीनियर लीडर हैं या वरिष्ठ नेता हैं वो सभी इस इस बार चुनाव भी लड़ रहे हैं और पूरे दमखम के साथ चुनाव मैदान में हैं। अगर बात की जाए गुना से तो ज्योतिरादित्य सिंधिया बड़े बड़ा चेहरा भी हैं और इसके अलावा छिंदवाड़ा से मुख्यमंत्री कमलनाथ उतरे हैं, दिग्विजय सिंह पूर्व मुख्यमंत्री जो 10 साल तक बीजेपी 10 साल तक प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे वो भी हैं। इसके अलावा विधानसभा में पूर्व नेता जो उपनेता थे रामनिवास रावत, वो भी इस बार नरेंद्र सिंह तोमर जो कि वर्तमान में केंद्रीय खनिज मंत्री है उनके सामने ताल ठोक कर खड़े हुए हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो चौथी बार ग्वालियर से अशोक सिंह पर फिर से विश्वास जो है कांग्रेस जता रही है। हालाँकि यहाँ पर उनका मुकाबला जो है स्थानीय स्थानीय महापौर विवेक सेजवलकर से है। और इसके साथ ही अगर बात की जाए सागर की तो सागर से भी जातिगत समीकरण के आधार पर प्रभु सिंह ठाकुर को टिकट कांग्रेस ने दिया है। और इसके अलावा जो भूपेंद्र सिंह पूर्व गृह मंत्री हैं, बीजेपी ने उनके जो खासम खास सिपह सलार हैं राजेंद्र राजेंद्र सिंह, उनको मैदान में उतारा है। और इसके इसके साथ ही जो मुकाबला है कहीं ना कहीं दोनों ही कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों के लिए रोचक भी है। जी रितु।
संदीप, अगर बात की जाए भोपाल लोकसभा सीट की तो इस सीट पर काफी कड़ा मुकाबला देखा जा रहा है, क्योंकि कई दिग्गजों के लगातार बयान भी सामने अगर अगर बात की जाए कांग्रेस प्रत्याशी प्रमोद कृष्णम की तो उनका भी एक भी हाल ही में एक बयान सामने आया कि इस ये भोपाल जो लोकसभा सीट है ये तय करेगी कि ये सीट गांधीवादी सोच है या फिर गॉडसे सोच है।
जी देखिए, चुनाव में कहा कुछ जाता है, बयान कुछ दिया जाता है, लेकिन पर्दे के पीछे कुछ और होता है रितु। अगर इस तरह के बयान जो है सियासी पार्टियाँ दे रही हैं तो कहीं ना कहीं इसके पहले जो है वो बीजेपी ने कई बार किए, उसके आधार पर जो है पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह कहीं ना कहीं डिफेंड डिफेंडिंग की मुद्रा में थे और इसके चलते ही वो कहीं ना कहीं, चाहे वो कंप्यूटर बाबा की बात की जाए या फिर गौ ग्रास खिलाने की बात की जाए या मंदिर मंदिर जाने की बात की जाए, बीजेपी ने जिस उग्र उग्रता के साथ में हिंदुत्व का मुद्दा भोपाल लोकसभा क्षेत्र क्षेत्र में उठाया, इसके चलते ही जो है प्रदेश के कई नेताओं को भी कांग्रेस ने मैदान में उतारा। प्रदेश के बाहर के नेताओं को भी कांग्रेस प्रत्याशी के समर्थन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए हमने देखा। साथ ही कई सिने स्टार या कहा जाए जो टीवी कलाकार होते हैं या सामाजिक कार्यकर्ता हैं, एक के बाद एक लगातार उतरते रहे हैं दिग्विजय सिंह के समर्थन में। और कहीं ना कहीं जो एक सैफरन टेररिज्म की बात एक समय पर कही गई थी, उसको लेकर कहीं ना कहीं डिफेंडिंग होते हुए नजर आ रहे हैं। और जिस तरह से साध्वी प्रज्ञा मैदान में उतरी और, और उन्होंने एक लाइन लेके पहले ही दिन से चली है कि वो जिस तरह की भी यातनाएं उन्हें दी गई हैं या फिर जो कुछ भी कहा गया है वो सब कुछ उनके हिंदू होने के कारण उन्हें यातनाएं दी गई और इस तरह से यूपीए कांग्रेस के शासनकाल में उन पर जो यातनाएं हुई हैं, इसी के चलते जो है उन्होंने पोलराइजेशन करने की कोशिश की, पूरा चुनाव के ध्रुवीकरण की कोशिश की और कहीं ना कहीं इसका जो काउंटर है वो दिग्विजय सिंह करते नजर आए। और शुरू से ही जो है वो मंदिरों में दर्शन किए, मत्था टेके, साथ ही गुरुद्वारा गए या फिर मस्जिद गए, सभी जगह उन्होंने कहीं ना कहीं जो सॉफ्ट हिंदुत्व है उसकी लाइन को लेकर दिग्विजय सिंह चले हैं। जी रितु।
संदीप, साध्वी प्रज्ञा पर चुनाव आयोग की तरफ से बहत्तर घंटे के प्रचार पर बैन लगा था, जिसके बाद साध्वी प्रज्ञा लगातार आपत्तिजनक बयान देती रही। तो क्या लगता है कि किस किसका रुझान इस सीट पर देखा जा रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं साध्वी प्रज्ञा के बयान से जनता भी आहत हुई है।
जी बिल्कुल, देखिए साध्वी प्रज्ञा ने जो बयान दिया था वो काफ़ी आपत्तिजनक बयान था, क्योंकि शहीदों का अपमान करके इसको जोड़ा गया था और जो हेमंत करकरे हैं उन उनको लेकर जब उन्होंने उनकी शहादत को लेकर बयान दिया था कि उन्हें जो यातनाएं दी वो हेमंत करकरे की वजह से उन्हें दी गई और उन्होंने इसके बाद उन्हें एक शराब दिया था, जिसके बाद वो आतंकवादी जो घटना हुई थी उसमें उसी शराब के चलते आतंकवादियों की की गोली से वो उनकी मौत हो गई थी। इसको लेकर काफ़ी आपत्तिजनक बयान उन्होंने दिया था और इसकी शिकायत कांग्रेस ने निर्वाचन आयोग में की थी, जिसके बाद उन्हें बहत्तर घंटे का बैन भी लगाया था। इस इसको लेकर जो है काफ़ी विवादित रही और बहत्तर घंटे का बैन जो है कहीं ना कहीं साध्वी प्रज्ञा को जो लगाया गया था उस उसके चलते वो जनसंपर्क में पिछड़ी और इस तरह के विवादित बयानों के चलते ही जो है उन उन्हें कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि इस तरह से अगर भगवे की बात होगी या इस तरह से ध्रुवीकरण किया जाएगा या राष्ट्रवाद के के नाम पर ही चुनाव लड़ा जाएगा तो आम आदमी के मुद्दे कहाँ गायब हो गए, शिक्षा, रोजगार, ये सारे मुद्दे जो है वो कहाँ हैं। और इसके साथ ही जो बेरोजगारी है या बेरोजगारी की दर दर जो बढ़ रही है उसको लेकर भी कहीं ना कहीं बात हो रही है। कांग्रेस के प्रत्याशी दिग्विजय सिंह पहले ही भोपाल को लेकर अपना विजन डॉक्यूमेंट जारी कर चुके हैं और इसमें उन्होंने भोपाल के समुचित विकास की बात कही है, लेकिन साध्वी प्रज्ञा भारती ने कल ही अपना दृष्टि पत्र जारी किया था, उसमें भी कई कई ऐसी चूक है या कई ऐसी जो क्षेत्र है जिन्हें छूना मुनासिब नहीं समझा गया, खा, खासकर उन मुद्दों को नहीं दृष्टि पत्र में शामिल किया गया, तो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर भी आक्रोश तो नजर आ रहा है। जी रितु।
जी संदीप, कहीं ना कहीं ये चुनाव का जो मुद्दा है 12 मई को होना है, भोपाल सीट पर एक हिंदुत्व का मुद्दा बनकर रह गया है। संदीप, आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। तो आपको बता दें कि भोपाल के छठवें चरण की उनसठ सीटों पर जो मतदान होना है उसका प्रचार अब थम चुका है। आपको बता दें कि सात राज्यों की उनसठ सीटों पर 12 मई को मतदान होना है, तो वहीं मध्य प्रदेश की आठ सीटें इनमें शामिल हैं।
भोपाल, गुना, भिंड, मुरैना मुरैना, ग्वालियर और विदिशा, राजगढ़, सागर हैं, जिनमें आठ सीटों पर तो बीजेपी का कब्जा है और सात सीटें। तो आपको बता दें कि सात राज्यों की उनसठ सीटों पर वोटिंग होनी है 12 मई को। मध्य प्रदेश में तीसरे चरण के आठ सीटों पर मतदान होना है। भोपाल, गुना, मुरैना, सागर, ग्वालियर, राजगढ़ सीट पर 12 मई को मतदान होना है। इनमें से सात सीटें ऐसी हैं जिनमें बीजेपी का कब्जा है और एकमात्र गुना सीट जो कि कांग्रेस का गढ़ माना जाती है। साथ ही आपको बता दें कि दिल्ली की सात सीटों पर 12 मई को मतदान होना है। बिहार की आठ सीटें, हरियाणा की दस, झारखंड की चार सीटें, यूपी की चौदह और पश्चिम बंगाल की आठ सीटों पर 12 मई को मतदान होना है, जिसका शोरगुल चुनाव प्रचार अब थम चुका है। बुलेटिन में फ़िलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे।